Welcome back friends, ये है हमारी video number 48 class ninth information technology यानी कि IT के लिए, और हम डिस्कस कर रहे थे एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स को। और इस वीडियो से अब हम स्टार्ट करना है हमारी unit number 5 green skills को। तो इस चैप्टर में, इस यूनिट के अंदर हम समझने वाले हैं Green Skills क्या होती हैं और इसके अंदर कौन-कौन से टर्म्स आते हैं। इस वीडियो के जो नोट्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, और अगर आपने प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो पूरी जो Playlist है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं हमारी Unit 5 Green Skills को। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है what is environment, यानी कि इन्वायरमेंट क्या होता है। तो इन्वायरमेंट आपने देखा होगा, आपके अगल-बगल जितनी भी चीज़ें हैं उनको अगर हम कलेक्टिवली एक साथ लेकर के आते हैं, भले वो लिविंग थिंग हो या नॉन लिविंग थिंग हो, उन सभी से मिलके आपका एक इन्वायरमेंट बनता है। तो इन्वायरमेंट को अगर हमने डिफाइन करना हो तो हम बोल सकते हैं environment is sum total of all living and non living element and their effects that influence human life. यानी कि आपके सभी चीज़ जो भी आपका living and non living elements हैं और साथ ही में जो भी उनके इफेक्ट पड़ते हैं और उनका इन्फ्लुएंस पड़ता है ह्यूमन लाइफ के अंदर, उसको हम बोलते हैं इन्वायरमेंट। या सिंपल इसकी दूसरी डेफिनेशन भी आप लिख सकते हैं, environment is that which surround us, यानी कि हमारे अगल-बगल जितनी भी चीज़ें हैं जो भी आप देखते हैं वो सभी आपका इन्वायरमेंट के अंदर आता है। अब इन्वायरमेंट के अंदर आपका लिविंग एंड नॉन लिविंग दोनों चीज़ें आ सकती हैं, जैसे कि आपका प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, वाटर है, एयर है, सनलाइट है, क्लाइमेट है, तो ये सभी आपका इन्वायरमेंट के अंदर आएगा। जैसे आपने देखा होगा स्कूल इन्वायरमेंट होता है, तो स्कूल इन्वायरमेंट के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, जैसे कि क्लासरूम्स हैं, कॉरिडोर्स हैं, लैब्स हैं, लाइब्रेरी है, प्लेग्राउंड है, वॉशरूम्स हैं, स्टूडेंट्स हैं एंड टीचर्स हैं। तो ये सभी मिलके आपका एक स्कूल इन्वायरमेंट को कंप्लीट करते हैं। ऐसे ही आपका मार्केट इन्वायरमेंट में क्या होता है, ऑफिस बिल्डिंग होती हैं, शिप्स होते हैं, रोड है, लोग हैं, आपकी जितनी भी चीज़ें हैं वो सभी आपका मार्केट इन्वायरमेंट को क्रिएट करते हैं। Then next topic हम देखते हैं सोसाइटी एंड इन्वायरमेंट। तो सोसाइटी हम बोलते हैं a group of people living together forms a society, यानी कि जब लोग सभी एक साथ मिल एक साथ आते हैं और मिल करके रहते हैं तो उसी को हम सोसाइटी बोलते हैं। और पीपल जो है जो कहीं भी आपके हो सकते हैं, आपका विलेजेस में हो, सिटीज़ में हो, स्टेट्स में हो, कंट्रीज़ में हो, वो आपका एक पार्ट होते हैं सोसाइटी का। अब यहाँ पे देखिए जब भी लोग आपका इंटरेक्ट करते हैं इन्वायरमेंट के साथ तो वो उसको थोड़ा चेंज भी करेंगे। तो यही इसमें दिया हुआ है, the people living in a society interact with environment and change it at the same time. अब देखिए क्या क्या चेंजेज हैं, जैसे इंक्रीज इन पॉपुलेशन और इकोनॉमिक ग्रोथ जब हुई है तो इसकी वजह से नेचर को भी हमने काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इफेक्ट किया है। Then हमारा नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे आ जाता है नेचुरल रिसोर्स। तो नेचुरल रिसोर्स क्या होते हैं, कोई भी ऐसी रिसोर्स जो कि फ्रीली अवेलेबल है नेचर के अंदर, उसको हम बोलते हैं नेचुरल रिसोर्स, जिस, जिसको कि ह्यूमंस यूज़ करते हैं अपने बेनिफिट के लिए, अपने वेलफेयर के लिए। तो यहाँ पे सिंपल सा है, natural resource are the resource that are freely available in nature such as water हो गया, लैंड है, सॉइल है, रॉक्स हो गए, forest, animal, fossil fuel, mineral, which Is used by humans for its welfare, वो सभी आपका नेचुरल रिसोर्स के अंदर आता है। या रिसोर्स को हम सिंपली बोल सकते हैं जो कि ह्यूमन कंज्यूम करता है, जो हमारे लिए बेनिफिशियल है, उसको हम रिसोर्स बोल देते हैं। नेचुरल रिसोर्स को हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीके से कंज्यूम करते हैं। अब जो आपका नेचुरल रिसोर्स है ये आपका किसी भी फॉर्म में हो सकता है, सॉलिड फॉर्म में, लिक्विड या गैस फॉर्म में, और ये आपका ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक भी हो सकते हैं, या आपका मेटेलिक या नॉन मेटेलिक भी हो सकते हैं। तो ये तो आपका बात हुई नेचुरल इन्वायरमेंट की। इसके अलावा जो ह्यूमन मेड इन्वायरमेंट होता है वो आपका आर्टिफिशियल रिसोर्सेज के अंदर आता है, जो यानी कि human resource, resources developed by humans during the growth of civilization are called artificial resource, यानी कि जो ह्यूमन क्रिएट करेंगे। जैसे आपका इलेक्ट्रिसिटी है, ये ह्यूमंस ने बनाई है, प्लास्टिक है, कंप्यूटर्स हैं, तो ये सभी आपका आ जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। अब यहाँ पे काफ़ी तरीके के नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, उनको हम देखते हैं, जैसे लैंड रिसोर्स है, फॉरेस्ट है। अब इनका यूज़ होता है, लैंड रिसोर्स हम यूज़ करते हैं बेसिकली आपका एग्रीकल्चर के लिए और बाकी कामों के लिए, जैसे अगर हमको फैक्ट्री है, स्कूल बिल्डिंग है, ऑफिस बिल्डिंग है, तो ये सभी आपका कहाँ होगा, लैंड रिसोर्स की मदद से होगा। ऐसे ही आपका फॉरेस्ट रिसोर्स आ जाता है, क्योंकि ह्यूमन बीइंग्स आपका काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट है फॉरेस्ट पे अपने डे टू डे लाइफ के लिए। हमको वुड वहाँ से मिलता है और वहाँ पे और भी रिसोर्सेज हमको मिलता है आपका फॉरेस्ट से। ऐसे ही वाटर हमारे हर तरफ है, सेवेंटी परसेंट जो आपका एरिया है अर्थ में वो आपका पानी से ढका हुआ है, तो पानी से हम काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं, डे टू डे लाइफ में हम यूज़ करते हैं। ऐसे मिनरल है, फूड है और आपका एनर्जी है। अब यहाँ पे जो आपके नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं ये दो तरीके के, दो मेन कैटेगरी में इनको डिवाइड किया गया है, जिसमें सबसे पहले आपका आ जाता है इन एग्जॉस्टेबल और एग्जॉस्टेबल। इन एग्जॉस्टेबल ये होता है यानी कि जिनको हम यहाँ पे कितना भी यूज़ करें ये आपका कभी ख़त्म नहीं होते, जैसे कि natural resources can not be exhausted by human consumption are called inexhaustible natural resource, जैसे कि आपका सोलर रेडिएशन है, विंड है, वाटर है, टाइड्स है। इसके अलावा एग्जॉस्टेबल यानी कि जो एक लिमिटेड क्वांटिटी में है और उनको अगर हम ओवर यूज़ करते हैं तो आने वाली जनरेशन के लिए वो ख़त्म हो जाएंगे। तो यही हमने इसमें भी लिखा हुआ है, the natural resources that are available in limited quantities and may get exhausted due to continuous usages. तो इसके अंदर आपका जैसे कोल है, पेट्रोलियम है, ये आ जाता है। अब आपके जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं ये आपके रिन्यूएबल भी हो सकते हैं, यानी कि इनको हम रिन्यू भी कर सकते हैं और नॉन रिन्यूएबल भी हो सकते हैं। Then अब यहाँ पे रिन्यूएबल में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, जैसे आपका वाटर है, सन है, या सन से जो हमें एनर्जी मिलती है, विंड है, बायोमास है, सॉइल है और फॉरेस्ट है। इनको हम रिन्यू कर सकते हैं, हम दोबारा फॉरेस्ट को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, सॉइल को हम और फर्टाइल बना सकते हैं। इसी तरीके से नॉन रिन्यूएबल के अंदर आपके आते हैं फॉसिल फ्यूल, जैसे कि कोल एंड पेट्रोलियम है, एलपीजी है, नेचुरल गैस, गैस है, न्यूक्लियर एनर्जी है और मिनरल्स हैं। अब यहाँ पे देखिए ह्यूमन एक्टिविटी कौन-कौन सी है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन-कौन सी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं जिसने कि इन्वायरमेंट को सबसे ज़्यादा डैमेज किया है। तो इसमें आपका पहला आता है ओवर एक्सप्लॉयटेशन, यानी कि जब हम ओवर यूज़ करते हैं किसी भी रिसोर्स का। इसके अलावा माइनिंग हो गया, डिफॉरेस्टेशन हो गया, ओवर पॉपुलेशन है, पॉल्यूशन है और नेचुरल कॉजेज़ हैं जैसे कि अर्थक्वेक हो गया, स्टॉर्म है, फ्लड है, टाइड है, ये सब भी आ जाता है। तो ये सभी वो ह्यूमन एक्टिविटी हैं। अगर हम नेचुरल कॉजेज़ को छोड़ दें तो ये बाकी over population, pollution, deforestation, mining, over exploitation, ये सभी आपकी ह्यूमंस के द्वारा किए गए हैं, यानी कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ है। देन हम बात करते हैं आपका पॉल्यूशन की। तो पॉल्यूशन सिंपल सा, कोई भी प्रेजेंस आपका हार्मफुल और अनवांटेड सबस्टेंस जो कि आपका एनवायरनमेंट में है, जो आपका एयर में हो सकता है, वाटर में, सॉइल में, जो कि हार्म करते हैं आपका लिविंग ऑर्गेनिज्म को, आपका इंक्लूडिंग ह्यूमंस इसके अंदर आते हैं, तो इसको हम पॉल्यूशन बोल देते हैं। अब पॉल्यूशन आप देखेंगे अलग-अलग तरीके से पॉल्यूशन होता है, भले वो केमिकल्स के से हो, गैसेस से हो, नॉइज़ पॉल्यूशन हो, लाइट हो और अदर पॉल्यूटेंट भी होते हैं। अब यहाँ पे अलग-अलग टाइप के पॉल्यूशन दिए हैं, जैसे कि एयर पॉल्यूशन आपका मेनली हार्मफुल गैसेस की वजह से ये होता है, जो फैक्ट्री से आपका स्मोक निकलता है। वाटर पॉल्यूशन है, सॉइल को हम पॉल्यूट करते हैं अगर हम ज़्यादा फर्टिलाइज़र और केमिकल का यूज़ करते हैं। Noise pollution mainly urban area में आपने देखा होगा, और प्लास्टिक वेस्ट की वजह से भी काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। देन हम बात करते हैं क्लाइमेट चेंज। अब क्लाइमेट चेंज क्या होता है? Climate change means the long term changes in earth's weather pattern and temperature, यानी कि लॉन्ग टर्म में जो भी आपका चेंज नज़र आता है, क्योंकि ग्रेजुअली हमने देखा है कि हमारी जो अर्थ है पहले के मुकाबले वो और ज़्यादा हॉटर यहाँ पे हो रही है और ज़्यादा वार्म यहाँ पे हो रही है, तो ये आपका आ जाता है क्लाइमेट चेंज की वजह से। अब इसमें अलग-अलग एक्टिविटी हैं जिसकी वजह से क्लाइमेट चेंज होता है, जैसे कि आपका फॉसिल फ्यूल को हम बर्न करते हैं, फॉरेस्ट को हम कट डाउन करते हैं, और इसी की वजह से हमारे पास यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी आती हैं, तो जिसको हम नेक्स्ट इसमें डिस्कस करते हैं जो कि है द ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो ग्रीन हाउस सिंपली होता क्या है, इस तरीके से आपने देखा होगा जहाँ पे हम प्लांट्स को यहाँ पे अगर उसका मेन वेदर भी नहीं है, मेन सीज़न नहीं है, तब भी हम उसको उगा सकते हैं, उसको हम प्रोड्यूस यहाँ पे कर सकते हैं। आपने देखा होगा इस तरीके से शीशे के यहाँ पे आपके कुछ आपके हाउस टाइप बनाते हैं जिसको हम ग्रीन हाउस भी बोलते हैं। अब ये सिंपली क्या करता है, आपके सन से जो रेज आती हैं उसकी मदद से अब यहाँ से आपकी जो सूर्य की रेडिएशन है वो इसके अंदर तो आएंगी लेकिन बाहर नहीं जा सकती। तो इसका हम मेनली यूज़ करते हैं प्लांटेशन के अंदर, यानी कि अगर हमारे पास कोल्ड वेदर है तब भी उसको हम हॉट रख सकते हैं इन ग्रीन हाउस की मदद से। तो सिंपल सा है, a green house is a structured made by primarily of transparent material such as glass और प्लास्टिक, और इसको डिज़ाइन किया जाता है हीट को ट्रैप करने के लिए जो कि सन से आती है, ताकि एक वार्म इन्वायरमेंट हम अंदर बना सकें। तो सिंपल सा है, this trapped heat allows plants to grow in a controlled and optimal climate even when the outside temperature is colder. यानी कि अगर बाहर आपका टेम्परेचर कोल्ड भी है लेकिन अगर आप ग्रीन हाउस के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे आपको गर्मी महसूस होती है। मेनली ये हम यूज़ करते हैं प्लांट्स को ग्रो करने के लिए। इसके बाद आता है ग्रीन हाउस इफेक्ट। अब देखिए ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है। ग्रीन हाउस की वजह से आपका कई ज़्यादा गैसेस भी यहाँ पे आते हैं।
तो several gases are present in earth atmosphere which prevent the heat that enters the atmosphere from moving out of it. यानी कि काफ़ी ज़्यादा आपने देखा होगा अर्थ के बाहर हमारा एटमॉस्फेयर होता है जहाँ पे अलग अलग गैसेज होती हैं, ओजोन है, सी ओ टू है। अब ये देखिए ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से जो ग्रीन हाउस गैसेस निकलती हैं, जैसे कि आपका कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, तो ये आपका निकलती हैं और इनकी वजह से हमको यहाँ पे इफेक्ट होता है, हार्मफुल इफेक्ट होते हैं, जिसमें सबसे पहले आपका आता है ग्लोबल वार्मिंग। अब देखिए ग्लोबल वार्मिंग क्या है। Global warming refers to the long term increase in earth average surface temperature due to human act-, human activities, particularly the emission of greenhouse like carbon dioxide and methane. यानी कि ग्रे-, आपका ग्लोबल वार्मिंग जो है वो लॉन्ग टर्म इंक्रीज जब होता है अर्थ के सरफेस में ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से, जैसे कि आपका ग्रीन हाउस गैसेज हैं जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। अब इसके इफेक्ट क्या है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है आपका ग्लोबल वार्मिंग या ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है। तो सबसे पहले it increases in the average temperature और ऑफ अर्थ, अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो ये ब-, आपका बढ़ा देता है। Submerging of islands and coastal area, submerge हो जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा हुए भी हैं और आगे भी अगर हमारा जो ग्लोबल वार्मिंग है ये बढ़ती चली गई तो काफ़ी ऐसे कंट्री हैं जो आइलैंड कंट्री हैं जो कि आपका सबमर्ज हो जाएंगे ओशियंस के अंदर। इसके अलावा एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस, यानी कि जब आपका एक ऑप्टिमल वेदर नहीं होता है, कभी भी आपका जो गर्मी है वो भी ज़्यादा पड़ेगी, जो ठंडियाँ हैं वो भी ज़्यादा पड़ती हैं, ये भी आपका इफेक्ट है ग्लोबल वार्मिंग या ग्रीन हाउस इफेक्ट का। इसके अलावा इंक्रीज इन डिजीज़, डिजीजेज में इंक्रीज होगा और ओजोन ले-, लेयर का डिप्लीशन यहाँ पे होता है। अब यहाँ पे इसके अलावा नेचुरल डिसार्ज, जो डिजास्टर है जैसे फ्लड है, ड्रॉट है, अर्थक्वेक है और लैंडस्लाइड है, ये भी इसका इफेक्ट है। अब इससे बचने के लिए हमारे पास एक सिंपल सा स्टेप यहाँ पे है, reduce, reduce, reuse and recycle. Reduce यानी कि चीज़ों को कम हमने यूज़ करना है, जैसे प्लास्टिक बैग्स हैं और हार्मफुल चीज़ें हैं। रीयूजिंग यानी कि अगर हम बार-बार कि-, किसी चीज़ को यूज़ कर सकते हैं तो हमें उसी को करना चाहिए। और recycle, using things in a new way और डिफरेंट वे। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल है save paper and save trees का, हमें रिड्यूस करना है, do not leave too much space while writing, paper पर लिखने पे आपने ज़्यादा स्पेस नहीं देना है। रीयूज़ में आता है पेपर के आप दोनों साइड लिखें और रिसाइकल, इसी पेपर को आप रिसाइकल भी कर सकते हैं। जैसे use both side of paper for writing, give your old book to someone who can use them, जरूरी नहीं कि हर बार हम नई किताबों को लेकर के आएँ। And prefer using recycled paper, recycled paper को हम बार बार यूज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको ये टॉपिक समझ में आए होंगे, बेसिक से हमारे टॉपिक थे। तो इसके आगे के जो टॉपिक्स हैं वो हम देखने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर 48, सॉरी वीडियो नंबर 49। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 48। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर 49।